नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज की इस वीडियो में, जहां पे मैं आपको दिखाने वाला हूं बेहद ही इंटरेस्टिंग। ये जो आप पीछे ट्रक देख पा रहे हैं, इसमें किसी नॉर्मल कार से ज़्यादा फीचर है, फोर्ड की ट्रक है और एक टू बी एच के इसके अंदर, यानी कि two bedroom hall kitchen. Trust में दिखाऊंगा मैं आपको, चलिए। ओके, तो इससे शुरुआत करते हैं ये वाले ट्रक से। ये वाला थोड़ा सा बड़ा है तो मैंने कहा चलो इसी से आपको बताता हूँ। चाबी जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, दो बटन आते हैं, लॉक और अनलॉक। आपके पास में यहाँ दो बटन आते हैं और सिंपल से की आती है। जो फोर्ड की कार वाली की इंडिया में आती है उससे तो बेटर लगती है, थोड़ी स्लीक लगती है, डिस्पाइट बीइंग द फैक्ट ये ट्रक की की है, फिर भी जो है थोड़ी बेटर लगती है। एनीवे, क्या क्या चीज़ें आती है, लॉक और अनलॉक। ये मैंने अनलॉक किया तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं D R L V R L माहौल पूरा, और ये लॉक किया तो आपके पास में जो है सेम डी आर एल और आपके ब्लिंकर जो है ब्लिंक होते हैं। ये ऊपर जो इंडिकेटर है, नीचे आपके पास इतनी बड़ी डी आर एल है, L E D low beam, high beam, high beam reflector में है, लो बीम जो है प्रोजेक्टर में है, ऑल एल ई डी लाइट्स आती है। भाई ये ट्रक में फीचर्स गिनाते गिनाते मेरा मुंह जो है वो हाथ दर्द होने वाला है। एफ मैक्स नाम है इसका, हालांकि ये जो पर्टिकुलर मॉडल है ये एल लॉन्ग व्हील बेस तो नहीं कहेंगे इसको, एल कहा जाता है, थोड़ा सा लंबा है इस वजह से। और इसमें क्या क्या और एक्स्ट्रा चीज़ें उनकी बात करूँगा। फोर्ड का लोगो है बड़ा बड़ा सा, यहाँ पे आपके पास में रेडार जो है वो लग रखा है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो आपको जो है ये ऊपर हो रहा है, यहाँ पे ये रेडिएटर यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये एक्चुअली फुट स्टेप रखने के लिए है। और ऐसा जो है एक और कहीं तो आता होगा आई थिंक सो। यहाँ पे जो है देखो ये आप देख पा रहे हैं, दो जो है स्टेप्स रखने के लिए आता है, ये रडार है। और अगर आप ये ओपन कर दो तो यहाँ आपके पास में जो है कई सारी चीज़ें, इंजन एक्सेस नहीं कर सकते आप इधर से। इंजन कहाँ से एक्सेस करोगे वो मैं आपको बता दूंगा। बट यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो है आपके पास में कूलेंट है, ये आपके पास में एसी का एयर इनटेक है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये फ्लूइड है, वॉशर फ्लूइड आपको डालना हो तो ये सब चीज़ें यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हो। कुछ और कॉम्पोनेंट्स भी है, रेडिएटर इतना बड़ा लिख रखा है, इंजन जो है वो बारह पॉइंट सात लीटर का है, भाई साहब ट्वेल्व पॉइंट सेवन लीटर का सिक्स सिलेंडर स्ट्रेट इंजन है और ट्वेल्व स्पीड का गियरबॉक्स जो है वो भी आपको यहाँ पे दिखता है। इसको मैं फिलहाल करता हूँ बंद, ये यहाँ पे बंद हो गया है। और इंजन अगर आपको एक्सेस करना हो तो वो आप कहाँ से एक्सेस करेंगे? वेल इंजन जो है जो ट्वेल्व लीटर का है वो आपको एक्सेस करना हो तो आपको ये कैब जो है ऐसे ऐसे ऊंची करनी पड़ती है यूँ, तो वो ऊंची करने के लिए कैब जो है वो आपको अलग जुगाड़ चाहिए जो कि अंदर लगा हुआ, उस पर भी मैं जाऊँगा। बट ये और ये ट्रक में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें आप देख रहे हो क्रोम का इस्तेमाल किया गया है, तो थोड़ा सा हम इंडियंस को ज़्यादा पसंद आएगा, बट जो है यहाँ क्रोम का इस्तेमाल किया गया है, यहाँ पर ब्लैक उसको रखा गया है और कुछ कुछ जगह क्रोम का इस्तेमाल कम किया गया। हाउएवर यहाँ पे जो है ये फोर हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड लीटर का टैंक है, वो वाला सेवन हंड्रेड फिफ्टी लीटर का टैंक है। लेकिन ये वाले ट्रक में यहाँ पे फोर हंड्रेड फिफ्टी, ये सिक्स हंड्रेड लीटर का है, वो फोर हंड्रेड फिफ्टी लीटर का टैंक जो है वो यहाँ दिया गया है। तो ये थोड़ा सा जो गैप है वो बेसिकली जैसी जो बड़ी है उसको इंजन्स में ज़्यादा यूटिलाइज़ किया गया है। बाकी जो पीछे का ट्रेलर है वो आपका यहाँ माउंट होगा। उसके अलावा एयर सस्पेंशन है रियर में, फ्रंट में आपके पास में कमानी पत्ती वाले होंगे, मेरे ख्याल से लीफ स्प्रिंग ही होने चाहिए, दिख नहीं रहे यहाँ से, but I think leaf spring suspension जो है वो फ्रंट में आपको देखने को मिलेंगे। वो प्रॉपर वो बड़े वाले कमानी पत्ते वाले नहीं, बट सिमिलर काफ़ी जो मैकेनिक टाइप लोग हैं उनको पता होगा। बट यहाँ से बंद कर देता हूँ, ये बी एम डब्ल्यू की तरह दोनों तरफ से बंद होता है, बट इस जस्ट की कार की तरह एक बार में नहीं होता है, आपको तो दो बार करना पड़ता है। एनीवे यहाँ पे कुछ और चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। ये लेटर मैं ऊपर करके क्लाइंब करके दिखाता हूँ ताकि थोड़ा सा और बेहतर आप देख पाओ। ये जो आप देख पा रहे हो ये कैमरा है जो कि बेसिकली एडास फीचर के लिए, ये रेन सेंसिंग वाइपर है। और ये जो देख पा रहे हो ये अंदर जाके बताऊंगा क्या है, क्योंकि ये जर्मनी से स्पेसिफिक चीज़ जो है यहाँ पे है। बट उसके अलावा ऊपर देख पा रहे हो आप, ये एरोडायनेमिक्स के हिसाब से बनाए जाते हैं ट्रक ताकि फ्यूल एफिशिएंसी थोड़ी सी बढ़ जाए। लेकिन भैया बारह लीटर का इंजन क्या ही फ्यूल एफिशिएंसी देगा, हालांकि इसमें ट्वेल्व स्पीड गियर बॉक्स आता है तो हाईवे पे चलते टाइम अच्छी फ्यूल एफिशिएंसी दे सकता है वैसे, और इतना बड़ा टैंक है तो कुछ तो देगा ही। एनीवे अनलॉक हम करते हैं, ये मैंने अनलॉक किया और मैं अंदर आपको, अरे अनलॉक हो जा भाई, धोखा कैसे दे रहा है। अंदर चलने से पहले, जो कि अंदर बहुत सारे फीचर है, स्पेस है, उससे चलने से पहले मैं कुछ कुछ बाहर के खेल दिखाता हूँ। इसमें और स्टोरेज स्पेस भी आपके पास में यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कुछ स्टोरेज स्पेस है, सेम स्टोरेज स्पेस उधर भी है, जो आप यहाँ से देख पा रहे हो उधर से दिख पा रहा है वो स्टोरेज स्पेस जो है, जैसे मैंने इधर खोला वैसे आप उधर से भी खोल सकते हो और लाइट जल जाती है अपने आप अंदर। अब इसमें चढ़ना एक टास्क होगा अपने आप में। मेरी हाइट जो है पाँच फुट आठ इंच का मैं हूँ और आप देखो कहाँ पे मैं आ रहा हूँ। और ऑब्वियसली और ज़्यादा जो है, अब यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोडक्शन प्रोडक्शन, ये पता नहीं कौन सी भाषा में लिखा हुआ है, बट ये ज, ये ट्रक जो है टर्की में बनता है। Ford Trucks जो है वो इसको यूएस में नहीं बनाती है, टर्की में बनाती है। और फुल्ली फोर्ड ओन नहीं है, टर्की की एक कंपनी भी इसमें शामिल है। एक हाथ से मैं पकड़ के चढ़ गया हूँ, ये अपने आप में बड़ी बात है भाई साहब। इसमें गैलेक्सी नोट ट्वेंटी अल्ट्रा, किसी का फ़ोन कनेक्ट हुआ है, मेरा नहीं है, I am sure. मैं ट्रक को पूरी तरीके से बंद करता हूँ, ये मैंने पूरा बंद कर लिया भाई। बढ़िया विजिबिलिटी है इस ट्रक में, कोई परेशानी विजिबिलिटी में जो है आपको नहीं होने वाली है। एनीवे, चाबी कहाँ गई, मेरे जेब में चाबी है। और शुरुआत करते हैं चीज़ों की, मतलब असली चीज़ों की बात करते हैं। चाबी मैं यहाँ लगा देता हूँ और हैं, अरे ये तो मेरी गाड़ी की चाबी है। <laughs> मैंने कहा मैं कौन सी चाबी लगा रहा हूँ, वो चाबी जो है यहाँ थी, मैं किसी और गाड़ी की चाबी लगाने लग गया, मेरी कार की चाबी इसमें जो है लगाने लग गया। एनीवे यहाँ पे मैंने चालू कर दिया है, Ford Trucks बड़ा बड़ा लिखा आ रहा है और क्या क्या चीज़ें, क्या क्या फीचर्स जो यहाँ आते हैं सब मैं आपको बताऊंगा। ई कैस वार्निंग आ रही है, ई कैस की वार्निंग हटा दूँ। वैसे ई कैस की वार्निंग जो है वो अगर एयरक्राफ्ट में आ जाए तो that is a different thing. यहाँ पे आ रही है उसका मतलब ये बहुत सारी वार्निंग इसलिए आ रही है क्योंकि इसको खड़ा कर रखा है और कई सारे फीचर्स जो है वो डिसेबल किए गए हैं, इस वजह से जो है बहुत सारी वार्निंग यहाँ पे आ रही है। सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ कि ये जो आप देख पा रहे हैं सारी चीज़ें, इसको मैं सेट करता हूँ। लैंग्वेज जो है वो मैं इंग्लिश कर देता हूँ, वरना जो है कुछ समझ में नहीं आएगा भाई। ये मैंने अंग्रेज़ी यहाँ पे लैंग्वेज कर दी है, ओके मज़ा आ गया। लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश नहीं करता तो उनको समझ में नहीं आता। एनीवे शुरुआत करते हैं। देखो मैं आपको मोटा मोटी चीज़ें बताता हूँ पहले। तो यहाँ पे जो है बड़ा सा स्टीयरिंग व्हील है आपके पास में, इधर बहुत सारे बटन है विद इंफोटेनमेंट, इधर आपके पास में जो है बीच में ही एम आई डी है और इधर आपके पास में टैकोमीटर है, स्पीडोमीटर है और इस किलोमीटर पर आवर में वन ट्वेंटी फाइव तक की स्पीड जरूर दी गई, बट कितनी जाती है टॉप स्पीड वो भी मैं आपको बताऊँगा। नाइन्टी पे थोड़ा सा रेस्ट्रिक्टेड है, आप देख सकते हो। और उसके बाद में इधर आपके पास में कुछ और बटन है और साथ ही में इधर भी बटन है। तो सबसे पहले इधर से शुरुआत करते हैं।
यहाँ पे आपके पास सिंपली दो पावर विंडोज दी गई है, वन टच अप डाउन उनमें आता है। ये बटन जो है आपको इकोस्पोर्ट की याद दिलाएंगे, कुछ कुछ बिल्कुल वहीं से उठाए गए हैं, फोर्ड के बटन है तो वही आपको जो याद दिलाएंगे। इनफैक्ट ये आप वाला बटन जो है आप देख पा रहे हैं, ये भी इकोस्पोर्ट की याद दिलाएगा, डोर लॉक अनलॉक वाला, और सेम जो है वहीं से उठाया गया है। कोई भी ऐसा सॉफ्ट फिनिश नहीं दिया गया भाई, सब हार्ड है। ट्रकर्स की लाइफ जो है वैसे भी हार्ड होती है, तो वैसी चीज़ें जो यहाँ दी गई। हाउएवर आप थोड़ा सा जो है सनशेड आपको बड़ा सा दिया गया, which is a nice touch. बिल्कुल बड़े बड़े सनशेड जो है वो डिजर्व यहाँ पे करते हैं, तो वो यहाँ पे डेफिनेटली आपको दिया गया है। और भाई ये भी थोड़ा सा हार्ड ही है, मतलब इसको ऊपर ले जाना भी कोई आराम सी चीज़ है नहीं। एनीवे anyway, उसके बाद में जो है कर्टन्स यहाँ हैं जो कि आप ऑल द वे यहाँ तक ला सकते हो, and not just these curtain. अगर आप ये बटन यहाँ दबाएंगे तो आपके पास में जो है यहाँ पे भी कर्टन्स ऊपर से निकल के आते हैं, which is again a plus point. तो पूरा जो है शेड लगा के आप इस टू बी एच के में, अब टू बी एच के में टू बेडरूम की जगह टू बेड है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, ऐसे ज़्यादा क्लिक बेट नहीं कर रहा हूँ, सच में दिखाऊंगा आपको। एनीवे तो उसके बाद में जो है यहाँ आते हैं वापस, इधर आपके पास में कुछ बटन्स हैं, उनकी बात मैं पहले कर लेता हूँ। ये बेसिकली सारे लाइट से जुड़े हुए कंट्रोल है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प जो है वो आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। इंटीरियर की क्या जो इल्यूमिनेशन है वो आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। फॉग लाइट के कंट्रोल यहाँ है। ये पीछे जो है, पीछे का जो आ, मतलब एरिया है उसकी लाइट जलानी, पीछे मतलब ये ट्रेलर जहाँ अटैच होता है वहाँ की लाइट जलानी, तो यहाँ बटन है। कुछ कुछ डमी बटन्स यहाँ जरूर दिए गए हैं, मैं इसको अनलॉक करके आपको दिखाता हूँ। कुछ डमी बटन्स आपको यहाँ पे मिलते हैं, बट वो डमी बटन्स जो है उसका उसमें कुछ अभी लगा हुआ नहीं है, आप लगाना चाहे लगा सकते हैं। थोड़ा कॉइन होल्डर वगैरह जैसी जो है स्पेस आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके अलावा ये जो आप देख पा रहे हैं वाइपर से जुड़े हुए सारे के सारे कंट्रोल है यहाँ पे। आ, सब कंट्रोल वाइपर से, वाइपर के अलावा कोई कंट्रोल नहीं, और बहुत ही बड़ा भाई ये यहाँ पे है। एनीवे ये मैं वापस करता हूँ प्रॉपर। भाई इन ट्रक्स को बंद करना अपने आप में एक मुश्किल काम है। लॉक मैंने यहाँ पे कर दिया है और उसके बाद में जो है अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या फीचर्स यहाँ दिए जाते हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल में। मैंने बता दिया आपको कि ऑलरेडी टैकोमीटर और स्पीडोमीटर जो है दोनों साइड आपको यहाँ देखने को मिलते हैं, बट उसके अलावा क्या क्या चीज़ें हैं। पहले उसके अलावा सबसे पहले बीच में जो है यहाँ पे ये आप देख पा रहे हो कूलेंट, फिर उसके बाद में फ्यूल, ये एड ब्लू कितना है और उधर जो है कितना प्रेशर है ऑयल का, ये नॉर्मल चीज़ें जो है ऊपर दिख रही है। फ्यूल जितना भरा हुआ है उसमें 700 किलोमीटर जा सकता है, इतना ज़्यादा फ्यूल अभी भरा हुआ है नहीं, बट कार के हिसाब से बहुत है। कॉन्फ़िगर माई स्क्रीन, यहाँ पे जो है ट्रिप वन ट्रिप टू ये आपको दिखाता है, गाड़ी जो है फ्यूल एफिशिएंसी कितना दे रही है वो आपको दिखाता है। डिजिटल स्पीडोमीटर है, उसके बाद में ट्रिप वन ट्रिप टू ये जो है टी ओ टी एवरेज, ये सब चीज़ें कितना दे रही है। इंस्टेंटेनियस फ्यूल कंजप्शन क्या मिल रहा है वो आपको दिखाता है। सारे फीचर कार वाले जैसे कि जैसे आपको यहाँ पे लग रहे होंगे। उसके बाद में जो है टेकोग्राफ डेली समरी जो है कितना सोए हो कितना चले हो वो सब आपको दिखाता है। ये एक वीक में कितना सोए हो कितना चले हो, क्योंकि ये लॉन्ग हॉल ट्रक से लंबा लंबा चलता है तो ये इन्फॉर्मेशन काम आती है ड्राइवर के। बैटरी वोल्टेज इन्फॉर्मेशन, उसके बाद में व्हीकल की हाइट क्या है, इंक्रीज ऑप्टिमम डिक्रीज, रियर में एयर सस्पेंशन है तो वो आप कर सकते हो एडजस्टमेंट, वो यहाँ पे आपको दिखा रहा है। ट्रेलर एक्सल का लोड कितना है वो यहाँ पे दिखाता है। ट्रेलर एक्सल एक्सल जो है उस पर कितना लोड पड़ रहा है वो बताता है। एग्जॉस्ट इन्फॉर्मेशन क्या है, सूट इन्फॉर्मेशन, बेसिकली ये यूरो सिक्स है तो D E F D P F होता है ना, यूरिया यूरिया उसके रिलेटेड है, कहाँ से ऑपरेट करते हैं वो भी आपको मैं अभी दिखाऊंगा।
ये आपके ऑयल के बारे में इन्फॉर्मेशन, ब्रेक पैड कितना घिस गया है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन, टायर प्रेशर कितना है उसकी इन्फॉर्मेशन। रियर में दो टायर है पर एक साइड में और आगे जो है एक टायर है तो वो दिखा रहा है यहाँ पे। ब्रेक एयर प्रेशर जो है वो यहाँ दिखा रहा है और गेज सिलेक्शन मोस्टली ट्रकर्स जो है यहाँ पे रखते हैं ताकि वो देखते रहें ब्रेक में प्रेशर कितना है स्लो एरियाज में। बट यहाँ पे यूजुअली यूरोप में लंबे लंबे हाईवेज होते हैं तो उनको ज़्यादा इतना देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। क्रूज कंट्रोल मिलता है, max cruise control, screen dimming, driver evaluation, driving tips, eco roll. Eco roll की भी अभी मैं आपको बात बताऊँगा कहाँ से एक्टिव होता है, क्या कुछ होता है। ये मेंटेनेंस से जुड़ी हुई चीज़ें हैं कुछ, टीपीएम सेंसर कॉन्फ़िगरेशन करना है तो स्मार्ट मेंटेनेंस, ऑयल की लाइफ कितनी चलती है, क्या कुछ है वो आप देख सकते हैं। उसके बाद में auxiliary heater one, heater two, heater three, तीनों हीटर कहाँ है वो बताऊंगा मैं आपको। भाई बहुत सारी सेटिंग है इसमें। Heater setting air refresh mode होनी चाहिए या हीटर कंटिन्यूसली अंदर की हवाई जो है सर्कुलेट करे वो दिखाता है। Language unit, time zone, rain sensing auto locks, ये सब सेटिंग है। ड्राइवर टाइम अलर्ट, कनेक्टिविटी, ये सब चीज़ें जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद में और आगे कुछ नहीं है, इतनी चीज़ें। नीचे देख रहे हो लेन कीप असिस्ट फीचर्स में आता है तो उससे जुड़े हुई इन्फॉर्मेशन है। न्यूट्रल है, ओडोमीटर और कितनी गाड़ी चली है। ये जो आप देख पा रहे हो ये गाड़ी में वाईफाई चलता है तो उसका यहाँ पे ये बटन है कि वाईफाई अगर कनेक्टेड हो तो वो यहाँ दिखाता है, और जो कि अभी कनेक्टेड है। और उसके बाद में इन्फॉर्मेशन और पार्किंग ब्रेक एंगेज है, ये सब आपको यहाँ दिखा रहा है। तो ये नॉर्मल सी चीज़ें, नॉर्मल तो क्या है, मतलब सारी इन्फॉर्मेशन जो है गाड़ी के बारे में जितनी भी इन्फॉर्मेशन है मोस्टली आपको यहाँ मिली गई है। बट इसके इतर जो है और भी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको जानी हो तो वो भी आपके पास में जो है मिल जाती है इधर। बट इससे पहले यहाँ जो इतनी सारी चीज़ें, ये जो रामायण गाई है, कंट्रोल कहाँ से होती है? वेल ये देखो अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल आता है तो उसके सारे बटन यहाँ पे, वॉल्यूम अप डाउन करने के बटन जो है वो आपके पास में यहाँ पे अवेलेबल है। हॉर्न मैं अभी बजा नहीं सकता, वेन्यू में हूँ मैं, सब लोग इधर ही आ जाएंगे सारे उठ के। ये कंट्रोल सारे एम I D control करने के लिए और ये कॉल उठाने काटने के लिए और वो जो है आगे पीछे करने के लिए अपना म्यूजिक व्यूजिक उसके लिए। बट अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ ये पार्किंग ब्रेक है, सबसे पहले तीन लेवल पे एडजस्ट होता है। उसके बाद में यहाँ जो आप देखेंगे ये ट्रेलर का पार्किंग ब्रेक है पीछे, तो वो आप इंगेज कर सकते हैं। ये आपके पास में आ, ये एक, एक कुछ तो होता है, मतलब मैं मैं भूल रहा हूँ एग्जैक्ट वर्ड इसका। बेसिकली जो पीछे वाला ट्रेलर है उसके लिए ये आपको दिया गया है, जो कि उसकी कंडीशन उसको लॉक करता है, ऐसा कुछ करता है, तो वो मैं आपको एग्जैक्टली भूल रहा हूँ। ये हीटर ऑन करने के लिए यहाँ पे गलती से मैंने ऑन कर दिया, बंद कर देता हूँ मैं हीटर, क्योंकि गाड़ी अभी खड़ी है तो लोड लेगा। ये पीछे ट्रेलर जो है उसके हाइड्रोलिक्स से जुड़ा हुआ एक और बटन है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है क्या करता है, किसी को बताओ तो बताना मुझे क्या करता है। यहाँ पर आपके पास में जो है ये चीज़ों पर बाद में आते हैं, इधर जो चीज़ है उस पर आते हैं सबसे पहले। तो ये आप देख पा रहे हैं फॉरवर्ड कॉलिजन वार्निंग है, लेन कीप असिस्ट है। ये आपका ट्रेलर जो है वो मनूवर मोड में जाना है नहीं जाना है आपको, कि अगर आप कहीं पार्किंग वार्किंग कर रहे हो तो वो। ये जो है दो बटन है, ऊपर की तरफ है नीचे की तरफ है। ऊपर की तरफ बेसिकली ये काइंड ऑफ क्रूज कंट्रोल आप कह सकते हो, नॉट रियली क्रूज कंट्रोल. इस वाले मोड में जाने पर क्या होता है, ड्राइव मोड जो है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो कि इकोनॉमी मोड या पावर मोड में जाना है, मतलब ओवरऑल ड्राइव मोड कैसे रहना चाहिए। हाउएवर जब आप ये नीचे वाला प्रेस करते हो तो क्या होता है कि आपके पास में जो एक, एक और मोड है यहाँ पे, कोस्टिंग मोड है, जिसमें क्या होता है ये इकोनॉमी मोड में आपको ले जाता है और गाड़ी जो है वो रोल करने लग जाती है काइंड ऑफ न्यूट्रल गियर में। जैसे ही आप ब्रेक या कुछ दबाते हो तो गाड़ी जो है वापस आ जाती है अपने उस ऑप्टिमम गियर में, तो वो उसके लिए बटन यहाँ पे दिया गया है। कई बार ऐसे होता है कि इनमें क्या वजन तो बहुत होता है, तो एक बार जाने लगता है तो ट्रक जाता ही रहता है, जाता ही रहता है। तो ये वाला जो है मोड यहाँ पे लोग यूज़, ट्रकर्स जो है यूज़ कर सकते हैं। ये ऑब्वियसली आप समझ ही गए होंगे ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए। ड्रिफ्ट व्रिफ्ट मारनी हो आपको ट्रक में रियर व्हील ड्राइव है तो उसके लिए वेल ड्रिफ्ट व्रिफ्ट मारना मारना जैसा कोई सीन नहीं है एग्जैक्टली। मैं तो ऐसे ही मजाक आपके पास में यहाँ पे कर रहा हूँ। यूजुअली जो है ड्रिफ्ट जैसे कोई सीन यहाँ पे नहीं होता है। एनीवे, ये आपका डिफरेंशियल लॉक अगर आपको करना हो तो वो बटन है, differential lock is active off, ये बता रहा है मुझे यहाँ पे। ये आपका हिल, मतलब जो चढ़ाई करनी हो तो उसके लिए आपके पास बटन चा काम कर तो रहा है अभी, बट ऑब्वियसली काम नहीं करेगा। ये आपका ट्रेलर जो है उसके लॉक के लिए है, uh, उसके व्हील ऑटो लॉक होने, हाइब्रिड लॉक मतलब पीछे और आगे दोनों व्हील्स जो है लॉक करने के लिए। ये डी ई एफ ऑन करना हो तो ये मतलब यूरिया वूरिया डालना है नहीं डालना, हर 300 से 2000 किलोमीटर के बीच में करना होता है, डिपेंडिंग आप कहाँ चलाते हो। अगर वैसे ये लॉन्ग हॉल ट्रक्स है तो इनमें हज़ार बारह सौ किलोमीटर पे आमतौर पर ड्राइवर करता है। ये लाइट जो है इंटीरियर की ऑन करनी है तो वो मैं आपको ऑन करता हूँ ताकि थोड़ी सी और बेहतर तरीके से मैं दिखा पाऊँ। ये टिकट विकट रखने के लिए, वैसे तो जर्मनी में टोल लगते नहीं है तो हाँ टोल से याद आ गया कुछ, मुझे भूल जाता मैं। ये जो आप डिवाइस देख रहे हो जो बोल रहा था बाहर से बताऊंगा, ये एक्चुअली टोल, जर्मनी में टोल काटने का सिस्टम है ये ट्रकर्स वगैरह के लिए। तो यहाँ से ये जो लिंक्ड है यहाँ पे अपने आप टोल वोल ये कैलकुलेट कर लेता है क्या टोल वोल है। यहाँ पे ड्राइवर अपनी कैलकुलेशन लगा सकता है, ये ड्राइवर के लिए डिवाइसेस है, दो ड्राइवर है तो दोनों अपने लिए जो हिसाब से सेट कर सकते हैं मेमोरी के किसका क्या कहाँ सिस्टम चल रहा है, और पर्ची भी जनरेट करता है ये कहाँ है। ये देखो ये पर्ची वर्ची भी जो है जनरेट करता है कि किसने क्या किया, अपने ड्यूटी व्यूटी सब ध्यान रख सकते हैं। ये और लाइट्स है और वो भी मैं ऑन कर लेता हूँ। इनफैक्ट यहाँ पे जो है मैंने आपको दिखाया ना कि ये कैसे ही नीचे आ जाता है, ये वाली चीज़ तो मैंने दिखाई, बट आपको जो नहीं दिखाई वो ये ऊपर सनरूफ दी गई है। ये देखो आप, अभी सनरूफ की बात मैं बाद में करूँगा, फिलहाल मैं इसको बंद करता हूँ। और ये ड्राइवर डोर जब खोले तब लाइट जलनी चाहिए नहीं जलनी चाहिए, वो वाला स्विच होता है। एनीवे, तो ये सारे बटन्स मैंने आपको यहाँ पे समझाए। ये 12 वोल्ट का नहीं 24 वोल्ट का एक यहाँ पे जुगाड़ है, ये भी एक 24 वोल्ट का है, गिनते रहना कितने, ये एक 12 वोल्ट का यहाँ पे है। उसके बाद में इसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, वेल सिंपल सा जो आपने देखा है फोर्ड का सिंक थ्री वाला सिस्टम आता था, काइंड ऑफ सेम सिस्टम है। नेविगेशन भी आपको यहाँ देखने को मिलता है। होम पे मैं आता हूँ, फोन कनेक्टिविटी जो है वो भी आप यहाँ कर सकते हैं, ऐप से connectivity, Apple CarPlay, Android Auto दोनों जो आपको मिलता है। इंटरेस्टिंगली इसका नाम कारप्ले ही है, हर जगह कारप्ले होता है, बाइक में भी होता है तो भी कारप्ले होता है, इसका नाम ट्रक प्ले भी देना चाहिए था मतलब। Anyway, sound, Bluetooth, phone, display, radio, general, ये सारी सेटिंग जो है आपको जैसी सिंक थ्री मिलती थी एग्जैक्ट सेम सेटिंग जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। वॉल्यूम वॉल्यूम ये शॉर्टकट से कंट्रोल करने के, लाइट बंद करने का सिस्टम है यहाँ पे। ये सारे के सारे एसी से जुड़े हुए कंट्रोल आपको जो है यहाँ देखने को मिलते हैं। अब एसी से जुड़े हुए कंट्रोल है, सिंपल सा कंट्रोल है, मतलब वही front windshield by the way इसमें इलेक्ट्रॉनिकल जैसे डीफॉगर आता है वैसे वाला सिस्टम आता है, तो वो ये आप यहाँ देख पा रहे हैं। उसके बाद में ये स्पेस है, ये भी एक स्पेस है, ये भी एक स्पेस है, यहाँ पे कप होल्डर है, यहाँ पे कप होल्डर है, ये एक सिगरेट वाला है, कप होल्डर बना सकते हो आप इसको। खड़ा मैं हो जाता हूँ बिकॉज अब स्पेस दिखाने का टाइम आया।
ये एक स्पेस है, ये एक स्पेस है, ये एक स्पेस है, ये एक स्पेस है, यहाँ पे एक स्पेस है, ये बंद करो, ये एक स्पेस है, यहाँ पे एक स्पेस है। उसके बाद में ये सनरूफ जो है ये खुलती है, मतलब ऑब्वियसली इसे बाहर तो नहीं निकल पाओगे। मेरी हाइट देखोगे तो आपको समझ में आएगा सात आठ फुट से ऊपर है, तो ये इसमें से बाहर निकलो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि कोई निकल ही नहीं पाएगा। उसके बाद में यहाँ पे जो है दो तरीके के सनशेड है, मतलब एक एक्चुअली मैं लगा के बताता हूँ, एक ये मच्छरों वाला सनशेड भी जो है यहाँ पे मिलता है। ये देखो ये मच्छरों वाला है तो सनरूफ खोल के आप हवा ले सकते हो, मच्छर अंदर नहीं आएंगे। और ये कम्प्लीटली ब्लाइंड करने वाला सनशेड जो है वो भी आपको यहाँ देखने को मिलता है। नॉट जस्ट दैट, स्पेस की कमी पड़ रही है, ये एक और स्पेस है, चार किलो तक सामान यहाँ रख सकते हो। यहाँ पे एक और स्पेस है, चार किलो यहाँ रख सकते हो। यहाँ पे एक और स्पेस है जिसमें चार किलो आप और यहाँ रख सकते हो। वेल, ये तो हो गया सारा स्पेस, ठीक है। ये हॉल एरिया का स्पेस मैंने आपको यहाँ पे बताया। अभी तो सीट एडजस्टमेंट तो मैंने आपको बताया नहीं है। अब दो बेड की बात करते हैं। एक बेड जो है वो आपका यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। काफ़ी गद्देदार बढ़िया बेड है, ऐसा नॉर्मल नहीं है, आप गद्दा बदल के जो है अपने हिसाब से लगा भी सकते हो। और ये हो गया बंद। अब मैं आपको दूसरा बेड बताता हूँ। ये वाला दूसरा बेड है, ये वाला दूसरा बेड भी वो काफ़ी बड़ा, काफ़ी मस्त गद्देदार है। उसमें आपको फंक्शंस भी कुछ मिलते हैं। यहाँ पे स्पीकर है, ये लाइट्स वाइट्स के कंट्रोल सारे आपको कैबिन लाइट किस हिसाब से कहाँ एडजस्ट करनी है, यहाँ पे लाइट चाहिए या नहीं चाहिए बंद कर सकते हो। वॉल्यूम अप डाउन करनी है, मान लो म्यूजिक चलाते चलाते सोते हो, लोरी सुनते सुनते सोते हो, तो उसका हिसाब यहाँ पे हीटिंग जो है आपको करनी है तो यहाँ से ऑन कर सकते हो। और ये ओवरऑल सनरूफ जो है उसको खोलना बंद होना, सनरूफ मतलब ये वेंटिलेशन जो है उसको खोलना बंद करना हो तो वो भी आपके पास कंट्रोल है। यहाँ पे भी स्पेस दिया गया है, यहाँ पे भी स्पीकर है। ये ऑब्वियसली मैंने जैसे बताया आपको बंद कर ही सकते हो। आई एम श्योर कुछ ना कुछ चीज़ें मैं भूलूंगा ही भूलूंगा, बट ड्राइवर साइड और यहाँ पैसेंजर जो है उसको सेम कंट्रोल मिलते हैं इन टर्म्स ऑफ सीट। तो ये ऊपर नीचे, तो यहाँ देख पा रहे हो सीट ऊपर हो रही है मल्टीपल। ये गैस मतलब ये इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट नहीं है, ये एयर के हिसाब से होता है। इलेक्ट्रॉनिक है बट वो ऐसे घूम के मोटराइज नहीं है, एयर के हिसाब से होता है। ये देखो सीट नीचे हुई है, सारी गैस इसकी मैं निकाल दी है, वापस भर रहा हूँ मैं। ये आपका सस्पेंशन लेवल, मतलब गाड़ी जब उछले तो ये किस सेंसिटिविटी क्या होनी चाहिए आपके वजन के हिसाब से सेट कर सकते हो। ये बोल्स्टर सपोर्ट जो है आपको वो मिलते हैं, और ये आर्मरेस्ट जो है वो भी मिलती है। आर्मरेस्ट भी एडजस्टेबल भाई, ऐसे ऊपर नीचे आप एडजस्ट कर सकते हो कि किस लेवल पे आपको चाहिए। और ये आपके पास में लुम्बार सपोर्ट जो है वो भी है, और यहाँ पे सपोर्ट जो है आगे पीछे कितना होना चाहिए वो भी है। प्रॉपर सीट बेल्ट आपको जो है वो मिलता है। नॉट जस्ट दिस, आपको जो है एक और चीज़ यहाँ पे मिलती है जो मैं दिखाना भूल रहा हूँ। हाँ, एसी वेंट्स जो है वो आप यहाँ देख पा रहे हैं, जो कि अगेन बहुत ही बढ़िया सर्कुलेशन एसी वेंट्स का इसका यहाँ पे होने वाला है। और, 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 और पता नहीं क्या क्या मैं यहाँ पे भूल रहा हूँ। मैं जो है गाड़ी करता हूँ सिंपली बंद। कुछ और चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे कि गियर जो है वो आपको यहाँ से डालना है, रिवर्स न्यूट्रल आप ये देख पा रहे हैं। और अगर आपको मैनुअली गियर सेलेक्ट करना है तो वो भी आप इसको दबा के जो है मैनुअली कर सकते हो। ये चीज़ें प्लस माइनस ऐसे करते हैं मैनुअली जो है आपको करना हो तो। इतने सारे फीचर्स हैं, I am I am sure मैं कुछ कुछ फिर भी भूल ही रहा हूँ यहाँ पे, बट एनी वे अभी जो है इस ट्रक में आप बताओ टू बी एच के वाली बात, हाँ ये बोल रहा था मैं, ये देखो आप यहाँ पे आपके पास में है फ्रिज। भाई फ्रिज आप चाहो तो इसकी जगह है कुकर वुकर सीटी वीटी कुछ भी ला के लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि इसमें आपको इंडक्शन का ऑप्शन आता है, तो इंडक्शन इधर लगा लो, फ्रिज इधर लगा लो, यहाँ पे जो है खाना वाना बना लो। तो ये हो गया आपका किचन, वरना आप बोलते किचन तो दिखाया नहीं। तो ये थ्री बी एच के वाला सिस्टम जो है आपके पास में यहाँ पे है। इनफैक्ट कई लोग जो है वो गैस वाला भी लगा लेते हैं, उधर वहाँ से गैस लगा के वैसा सिस्टम भी जो है वो करवा लेते हैं, जो बाहर स्टोरेज पे दिखाया ना मैंने आपको उससे। अब मैं चलता हूँ नीचे। तो भैया अब जो है मैं नीचे आ जाता हूँ। नीचे उतरना अपने आप में महाभारत यहाँ पे है। बाकी मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे, जब आप इधर आओगे तो आप देखोगे अल्कोआ लिखा हुआ है। ये एक व्हील का ब्रांड है जिसके बारे में बहुत पहले मैंने बात की थी। ब्राइट एल्यूमिनियम व्हील बनाते हैं, काफ़ी सुंदर जो है अल्कोआ वाले व्हील ये लग रहे हैं। यहाँ पे इस पर मिशलिन के टायर नहीं लगे हुए, वरना वो एंटी स्प्लैश टायर जो वो भी आते हैं, मतलब ऐसे आपको कोई मर्सिडीज़ के टायर्स पर देखने को मिल जाएंगे, उनका टायर है मिशलिन के साथ में, तो वो एंटी स्प्लैश व्हील्स जो देते हैं, यहाँ पे भी नहीं लगे हुए, वरना मैं आपको दिखाता। ये सब चीज़ें हैं। पीछे अगर मैं कुछ भूल गया हूँ तो मैं आपको दिखा दूँ। एक्चुअली ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ये भी आप एडजस्ट कर सकते हो, इस वाले में नहीं हो रहा है बट होता है, ये भी एडजस्ट कर सकते हो जब पीछे ट्रेलर अटैच है तो। इसको टेक्निकली फिफ्थ व्हील कहा जाता है, जिसपे आप पीछे का ट्रेलर अटैच करते हो। फिफ्थ व्हील कपलिंग ऐसा कुछ बोला जाता है इसको। तो इसका भी एक बटन था अंदर जो मैं शायद स्किप कर गया, मैंने ऐसे बोला होगा कि मुझे पता नहीं है, ऐसा कुछ बोला होगा। पीछे एयर सिलेंडर्स है दो, एक सस्पेंशन के लिए है और एक आपका ब्रेक्स के लिए, ये सब चीज़ें। और इसको बोलते हैं वाट, वाट लगाना बोलते हैं। वाट बेसिकली काफ़ी राजस्थानी वर्ड हो गया, बट बेसिकली ये ब्रेक्स हैं जो कि आपको फिजिकली ऐसे लगाने होते हैं। इंडिया में पत्थर से काम चला लेते हैं, बट यहाँ पे जो ये जाते हैं। वैसे इंडिया में भी आजकल कई लोग जो है बड़े ट्रेलर्स जो है वो रबड़ वाला यूज़ करते हैं, ये प्लास्टिक वाला यहाँ पे दिया गया है। तो ये चीज़ें भैया रियर व्हील ड्राइव है बाय द वे, अगेन मैं रिपीट कर दूँ, रियर व्हील ड्राइव है। <laughs> फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। वो वाला थोड़ा छोटा सा वर्जन है, कलर उसका थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव है। बाकी आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। फोर्ड के ना तो आप, आप गाड़ियाँ खरीद सकते हो ना आप ट्रक खरीद सकते हो, लेकिन लगा कैसा वो आप यहाँ बता सकते हो। अगली वीडियो दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।